नमस्वार दोसों आप शवी का बहुत भोष्षवागते दोसों आपके घर आने वाले हैं तेन बड़ा देवता ज़्या दोसों अब आपकी जुनकाल पर वहद चमतकार होने वाले हैं जिन्ने हुवार शुनकर आपको अपने आँखों पर यकीन नहीं होगा जिया दोसों परने दोसों आप शबी को बता दें कि दुख्यारों के दुख कौन हरता है जिवनकाल में शुक आखिर कौन देता है जिवनकाल में शबी दुस्मनों का घमन कौन तोड़ता है दोसों वो है भगवान जिया दोसों और यह शुमे वही भगवान आप शबी के जि इसी चीजें जिसे आप बहुत ज़्यादा प्रेशान है उन शविक के लिए यश में भगवान बहुत बड़ा वर्दान आपको देने वाले हैं प्रत दोसों आप शविक को बता दें कि यश में आपको अपने जुनकाल में कुछ बातों का बहुत विश्यस तरीकेशे ध्यान में रखने होंगेज क्यों दोसों इस हैं चमतकार बार बार नहीं होता बहगवान हर बार किशlike घर नहीं आते लेकिंगेदोसों यश में आप शविक के जुनकाल पर कौन शी बातीं आपको ध्यान में रखनी है कैसे आप को इन देवताओं को प्रेशन ने कर सकते हैं। आफिर आपको कौनशी उपाई करने हैं क्ईश्री आप इनकी पहचान कर सकते हैं। और यहां देपता की आने के बाद आप शबी की जूनकाल में कौन-कौन से बड़े चमतकार होंगे, कौन-कौन से बड़े कुशकुपरियां आपको मिलने वाली है। दोसों, तमाम जानकाल इस वीडियो में बहुती गंभीर तरीकिशे ग्रहों के गोचर परनिल्मित बताए गए हैं। शुरुआत करते हैं बगवान श्रीकिश्ण के एक बहुत यच्छे ग्यान से। पुछा तब भी वह यही जवाब देते हैं कि ये श्रीकिश्ण के हैं। भक्त बोला आपका। फिर घर के पूजा अस्तान पर जाकर श्रीकिश्ण जी अपने तश्वीर की और इशारा करते हुए पूजते हैं कि ये किश्की है। भक्त के आँखों में आशु आए बोला शिर्प यही मेरा है बलकि शब आपका है भगवान। तन भी तेरा है मन भी तेरा है तेरा पिंड और तेरा प्रान। प्रभु शब कुछ तेरा है बस तू ही एक मेरा है। जिए दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण के भक्त का या बात अगर आपको अच्छा लगा हो इन पर यकीन हुआ हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें भगवान श्रीकिष्ण आपके शभी मनाकौनाई पूरी करेंगे और इनके लिए कमेंट बख्ष मिल दें ज कौन श्रीकिष्ण करें आपको मिलना प्रारम हो जाएंगी तो आई दोस्तों बात करते हैं श्रब से पहले दोस्तों आप शभी को भगवान किशी ना किशी रूप में आवाशी आते हैं हमारे जिए उनकाल के शमर्षाएं जब हद से उपर हो जाती है जब हमें कोई व्यक ऑह जब आइए कि हमारी लिए प्रिक्षा का श्रमे है और यृश्वर हमारा परीक्षा ले रहा है पीछलीश में कितनी दुख दरद आपको मिले हैं कितनी स्रमशाओं का अपने श्रमना क्या है लेकि दूस्तों फिर भी आप घबराए नहीं यही तो परी क्रिक्षा यह है और यश में ये भगवान आपके घर आने वाले हैं जे दोसों हम आप शिव को बता दें कि आने वाली शिव में आप शिव की जुनकाल में अगर कोई गो माता आजाए तो दोसों इन्हें आप अपको भगवान का रूप मानना है ज़तों बगवान भुलिनात का रूप मानना है अगर आपके जोनकाल में कोई भी पक्ची आ जाए तो दोस्वों इन्हें आपको मालाक्ष्मी का रूप मानना है कि दोस्वों बगवान किशी भी रूप में आशकते हैं शबसे पहले दोस्तों आपको इन्हें दिवी दिविदिरताओं को दिल ये प्रणाम करना चाहिए शादे दोस्तों आपको बता दे कि अगर आपके जिवनकाल में कोई भी काला कुछता आजाए तो दोस्तों इन्हें आपको भगवान शुन्डेप का रूप मानना है दोस्तों इन्हें आपको पहचानना है और इनको कुछ अवश ही खिलाना है जहां तक होश्च के इनका आपको आदर करना है दोस्तों जिवनकाल में और कुछ नहीं है बगवान ही है जो कि हमारे कर्ष्टों को हरते हैं जो दोस्तों लोग तो शुन्डव कहने के लिए हैं लेकिन दोस्तों भगवान है जो कि कहते नहीं शुन्डव किशी ना किशी रूप में आकर हमारे जिवनकाल की शमयशाओं को हर लेते हैं तो दोस्तों आपको बश करना क्या है आने वाले शुव में जब भी आपके घर के आश पास या फिर आपको कहीं ये शी चीज जिगदाई जिर में आपको बगवान का रूप दिखने लगे तो दोसों तूरंत ही आप उसे परणाम कर ले और इश्वर से अपनी शारी दुख दर्द को शुना दें कि हे इश्वर हे शर पकड़ कर शिर जुका कर इश्वर चे यहां कह दे यकीन मानिए दोस्तों आपकी जुनकाल की शभी परिश्यानियां तूरंत ही हल कर देंगे दोस्तों आप शुकू बता दे कि अगले 24 घंटों की हैं अंदर आप शेवी की जुनकाल में इशाथ चमतकार होगा जिए द दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों में धर्म तरदा अध्यात्म की परति आपका आस्ता रहेगी आपका प्रवाश्याली तता शकारत्मक व्यक्तित्तों दूसरों के लिए यश्में उधारन बनेगा यहिश्व वाव आपके कारी चेत्रों को युजनाब धैरी और शयम बराकर रखें यह आपके लिए उचित होंगे दोस्तों बच्चों की किश्वी समस्या के निवारन में आपका शोयोग जर्री होगा कि मत दोस्तों यहिश्में गलत परवर्ति के लोगों शे मेल जुन ना रखें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्राव पर ध्यान देना आवश्चा होता है दोस्तों आपके दोवरा कहीं गई बातों का इस्टमाल आपका नाम खराब करने के लिए कि असकता है दोस्तों यह आप पर भी विश्वास ना रखें जिन लोगों के साथ आप मन मुठाब किये हैं दोस्तों वह लोगी आपके यह नई किसी पॉलशी आदी में निवेश करने के लिए समय हैं आपके लिए उनकूल होंगे तो सब्सक्राइब कभी-कभी अधित्तम काम की वज़शे शुवाब में चुछिडा पन भी आ सकता है घर के शुमस्याओं का हल रूंडने में पारिवरिक जनों का शयोग भी आप अवशन का शामना करते वक्त आपको जो है दूसरों से ज्यादा खुद के विचारों पर अधिक ध्यान देने की आवर्शक्ता होंगी दिन के अधिक वक्त जो है खुद को बैतरिन बनाने के लिए इस्तिमाल करें मन चाही बातों में पर्गती नो देखबाना आपके लिए दुख पैदा कर सकता है फिलाल दोस्तों परिस्तिती का शामना डट करना आपके लिए उचित रहेगा इस गुप्राण दोस्तों यह मैं आपके लिए जो समय होंगे पिछले कुछ कमियों से सीख कर अपने दिंचरिया में और अधिक बहतर शुदार लाने की कोशिच करेंगे जिस लोगों की शला लेने से आपको संकोच नहीं करना चाहिए दोस्तों यह में उनका मारदर्शन वपिर्श्योग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा प्रतु दोस्तों नकार्म परविर्थी के लोगों के शाथ आपके लक्ष को यह में भठका सकता है तो दोस्तों इन आपके लिए आउश्योगा करीवी मित्र द्वारा आपको खुशकवरी प्राप्त हो सकता है परिवार से यह में ज्यादा जो है मित्रता पुन वैवार रखें यह आपके लिए बैतर होंगी इस गुप्रादर दोस्तों यह में युवाओं को कोई विश्यस संदी प्राप् आपके लिए कुछ नई उप्लब्दियों का निर्मान भी कर रहा है जो कि दोस्तों भाईश में आपके लिए बहुत ही फाइद मर्शावित होंगे दोस्तों परिवार में प्रश्वंता का महाल भी रहेगा प्रन्तों यह में कुछ अचाना की बड़े खर्शी शमने आएं वहम और अपने घुष्य परिश्मने आपर काबू रखें यह आपके लिए भैतर होंगी इसको प्राव दोस्तों चाना के बारे में किसी काम को जो है आप बार बार सुने से सुरूँ कर रहे हैं तो दोस्तों इस वज़े से आपका उस बात के बारे में उत्साह कंग हरा है प्रस्तिती चे हार ना माने और तो कठी शुमय में भी उनकर डट कर मुकाबला करने के उश्र करें प्रस्तिती में बदलाव जरूर हैगा